Hello class, so welcome back to our YouTube channel. और आज मैं आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आई हूँ। और जैसे कि आप देख रहे हो, ये जो हम आप इस साल जो है 75 years of independence celebrate कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको ये जो ये जो टॉपिक रहेगा, यहाँ पर हम यही बात करेंगे कि इंडिया को इसका जो कलर है वो कैसे मिला और उसकी हिस्ट्री क्या रही है, ठीक है। तो यार एंड तक ये टॉपिक देखना, एंड तक ये वीडियो देखना, छोटा वीडियो है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है और हर सिटीज़न को ये चीज़ पता होनी चाहिए। So celebrating seventy five years of independence and to the celebration मैं आपके लिए यही एक इंटरेस्टिंग सा वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो लेट्स बिगिन, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो यार देखो, हमारा जो ये जो झंडा है आपको जो देखने को मिलता है, इसका बेसिकली जो हिस्ट्री है वो कहाँ से स्टार्ट हुआ है, कैलकाटा का फ्लैग 1906, 1905 में आपको पता है क्या हुआ था, पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था। और 1906 में हमने कैलकाटा फ्लैग से जो है बेसिकली डिज़ाइन किया था और ये डिज़ाइन किया था सचिंद्र प्रसाद बोस ने और हेमचंद्र कानूंगो ने। और इन्होंने पहली बार ये जो कैलकाटा फ्लैग है जो आपको इस तरीके से देखने को मिल रहा है, ये इन्होंने अगस्त सेवन को होस्ट किया था, कहाँ पर, पारसी बेगन स्क्वायर में। तो यहाँ पर ये कलर्स थे और इस तरीके का फ्लैग था। पहली बारी 1906 में इस तरीके का फ्लैग हमें देखने को मिला है, जहाँ पर यहाँ पर कमल के फूल थे, ठीक है, नीचे वंदे मातरम लिखा था येलो कलर से और रेड था जिसमें चांद और ये सूरज का कुछ हमें कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। तो पहला फ्लैग जो है हमें कैलकाटा फ्लैग हमने देखा है और किसने डिज़ाइन किया था, सचिंद्र प्रसाद बोस ने एंड हेमचंद्र कानूंगो ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो यार अगला जो आ, हमने देखा था वो 1907 में हमें देखने को मिला था और इस तरीके का फ्लैग हमें देखने को मिला था। और ये बेसिकली जो फ्लैग है इंडियन इंडिपेंडेंस का, ये किसने रेस किया था, ये भिखाजी कामा ने रेस किया था बाईस अगस्त को। कहाँ पर, इंटरनेशनल सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस हुआ था जर्मनी में। और भिखाजी कामा ने 1907 में, 1907 में क्या हुआ था यार, सूरत स्प्लिट हुआ था। सूरत स्प्लिट में आईएनसी जो थी दो पार्ट्स में डिवाइड हुई थी, मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। तो इसी टाइम पर ये जो इंडियन इंडिपेंडेंस का जो फ्लैग था वो रेस किया था किसने, भिखाजी कामा ने, कहाँ पर, जर्मनी में, ठीक है। सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस बैठी थी जर्मनी में और इस तरीके का फ्लैग हमें देखने को मिला था। येलो पे वंदे मातरम था, चांद और सूरज इस तरीके से हमें देखने को मिल रहे थे, चांद तारे और सूरज। और यहाँ पर ये हमें एक शायद फ्लावर है या जो भी हम कह सकते हैं, इस तरीके का हमें फ्लैग जो है येलो, ऑरेंज और ग्रीन कलर में देखने को मिला था, ठीक है। फिर इसके बाद हमने जो फ्लैग देखा वो देखा 1917 में, तो 1917 में यार होम रूल मूवमेंट हुआ, होम रूल मूवमेंट जो थी वो स्टार्ट करी थी, ठीक है ना। और होम रूल मूवमेंट किसने स्टार्ट करी थी, तो एनी बेसेंट ने स्टार्ट करी थी। और यहीं पर ही एक नया फ्लैग अडॉप्ट हुआ था, इस तरीके का फ्लैग था। और ये जो एनी बेसेंट थी ये यहाँ के नहीं थी, ये फॉरनर थी, ठीक है। और लोकमान्य तिलक ने एक नया फ्लैग अडॉप्ट किया था होम रूल मूवमेंट का, ठीक है। और इस तरीके का फ्लैग था जहाँ पर ऑरेंज और ग्रीन लाइन्स और यहाँ पर यूएस का एक झंडा हमें देखने को मिला था, सॉरी यूके का इस तरीके का झंडा ब्रिटेन का देखने को मिल रहा था। और यहाँ पर चाँद तारे जो है वो चीज़ें थी, रेड और ग्रीन कलर का फ्लैग हमें देखने को मिला था, ठीक है। फिर इसके बाद जो है हमने थोड़ा सा इसमें और चेंजेस लाए और जो हमने फ्लैग उन्नीस सौ इक्कीस में आया हमारे पास, और वो कुछ इस तरीके का फ्लैग आया जहाँ पर हमने चरखा जो है वो अडॉप्ट किया। तो गांधी जी ने ये अप्रूव किया था, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पिंग, पिंगाली वेंकैया ने जो है डिज़ाइन किया था। 1921 में क्या हुआ था, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ था, उसी टाइम पर देखो गांधी जी ने ये फ्लैग को अप्रूव किया था, ठीक है। और यहाँ पर वाइट बैंड का एडिशन किया था इन्होंने, ठीक है। और साथ ही साथ चरखा का एडिशन भी गांधी जी ने करवाया था। और ये चरखा इन्होंने बोलता है एक सिंबल है इकोनॉमिक रिवाइवल का, हम अपनी इकोनॉमी को खुद रिवाइव करेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमी जो है वो डाउन हो चुकी थी पहले, ठीक है। तो पिंगाली वेंकैया ने ये डिज़ाइन किया था नेशनल फ्लैग और पहली बारी गांधी जी ने इसको अप्रूव किया, जिसमें पहले हम क्या देख रहे थे, ऑरेंज, ग्रीन और येलो, लेकिन वाइट कलर गांधी जी ने ऐड किया टू इंडिकेट पीस, ठीक है। पीस और नॉन वायलेंस के लिए ही वो बात करते थे और इसीलिए इन्होंने फ्लैग में ये कलर इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फिर इसके बाद देखो, इसके बाद हमने उन्नीस सौ थर्टी, नाइनटीन थर्टी वन में हमें फ्लैग देखने को मिला और वो कुछ इस तरीके का फ्लैग था जहाँ पर जो कांग्रेस फ्लैग कमेटी थी उसने रीडिज़ाइन किया था फ्लैग को। और जो कलर्स अब क्या, क्या कहते थे, क्या कलर्स का मतलब इंडिकेट करते थे, तो ये क्वालिटीज़ ही नहीं इंडिकेट करते थे, सॉरी कम्युनिटी को ही नहीं इंडिकेट करते थे, बट क्वालिटीज़ इंडिकेट करते थे, ठीक है। जैसे कि सैफरन जो था, ऑरेंज कलर जो था, ये करेज और सैक्रिफाइस बताता था, वाइट ट्रूथ और पीस हमें इंडिकेट करता था, और ग्रीन जो है फेथ और स्ट्रेंथ इंडिकेट हमें करता था। और ये बीच में जो था ये चरखा ही एक as a symbol of for economic revival ही रखा हुआ था बीच में। 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हमें देखने को मिलती है और उसके बाद ही इस तरीके का फ्लैग जो था वो रीडिज़ाइन किया गया था कांग्रेस फ्लैग कमेटी ने। और अब जो फ्लैग के कलर्स थे वो क्वालिटीज़ बताते थे, ठीक है। सैफरन करेज और सैक्रिफाइस, वाइट ट्रूथ और पीस हमें दिखाता था, और ग्रीन हमें फेथ और स्ट्रेंथ बताता था, ठीक है। और बीच में हमने चरखा रखा था जो कि गांधी जी ने पहले अडॉप्ट किया था, जो कि डिज़ाइन किया था पिंगाली वेंकैया ने, ठीक है। और यही ये जो गांधी जी ने अडॉप्ट किया था इकोनॉमिक रिवाइवल के लिए अडॉप्ट किया था, ठीक है।
देखो यार, फिर इसके बाद जो हमने देखा 1947 में फाइनल फ्लैग अब जो हम देखते हैं इस तरीके का वो देखने को मिलता है। और after independence national flag committee जो है वापस से बैठती है और प्रेसिडेंट कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। इन्होंने चरखा को किससे रिप्लेस किया? अशोक चरखा चक्र से रिप्लेस किया, जिसमें 24 स्पोक्स होते हैं। और ये जो स्पोक्स हैं 24, ये इंडिकेट करते हैं 24 आवर्स इन अ डे, ठीक है ना। तो।